हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Target ssc 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे Ssc Steno 2020 gk sections के बारे में। साथ में डिस्कस करेंगे कि STATIC GK कहाँ से आप कर सकते हो। STATIC GK के अंदर बता दें कि 40 टॉपिक्स आपके आते हैं, लगभग 40 टॉपिक, ठीक है। तो ये 40 टॉपिक आप कहाँ से कर सकते हो। साथ में डिस्कस करेंगे कि CURRENT AFFAIRS कहाँ से आपको करना है, यानी एग्ज़ाम आपका होने वाला था मई में, 2 या 3 मंथ आप लेते चलो कि आपका 2 या 3 मंथ आगे चले गए एग्ज़ाम। तो अब CURRENT AFFAIRS कहाँ से आपको करना चाहिए, history, science, geography, constitution, miscellaneous, ये टॉपिक कहाँ से आप कर सकते हो अच्छे तरीके से, ठीक है। तो 100% वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो Ssc Steno 2020 exam की। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा है STATIC GK की बात करते हैं, ठीक है। STATIC GK इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि अभी मैं, आ, Ssc Steno 2019 के जो Gk Section है उसके 4 शिफ्ट के स्टार्टिंग के जो 4 शिफ्ट हैं उनके, आ, जो Gk Section है उसे करा चुका हूँ। एनालिसिस भी मैंने करके मैंने बताया कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आए हुए हैं। तो वहाँ पे चारों शिफ्ट की बात करें तो STATIC GK के एवरेज क्वेश्चन आप लेते हुए चलो कि 15 क्वेश्चन आपके एवरेज आए हुए हैं। तो STATIC GK बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 50 में से लगभग एवरेज आप लेते हुए चलो कि 15 क्वेश्चन STATIC GK से आपके आ रहे हैं। तो STATIC GK के अंदर अगर बात करें तो 40 टॉपिक्स आते हैं और ये 40 टॉपिक्स आप कैसे आप कर सकते हो। इन 40 टॉपिक्स में से कुछ टॉपिक्स आपके 2 बुकों में कवर हो जाएंगे। एक बुक आपकी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आ, ये है आपका, आ, जनरल नॉलेज की और ल्यूसेंट की, ठीक है। और ये दोनों लैंग्वेज में आपको मिल जाएगी, हिंदी में भी ये है और इंग्लिश में भी है। पीडीएफ भी मिल जाएगी, और पीडीएफ तो टेलीग्राम पे मिल जाएगी, और जो बाकी इसके टेलीग्राम के अलावा ये प्ले स्टोर में भी मिल जाएगी, दोनों बुक है, ठीक है, दोनों ही लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश। तो इंपॉर्टेंट बुक है। यहाँ इसमें कुछ टॉपिक आपकी STATIC GK के कवर हो जाएंगे और कुछ टॉपिक CURRENT AFFAIRS के लिए बहुत ही बढ़िया बुक हिंदी मीडियम स्टूडेंट के लिए, ठीक है, क्योंकि ये वाली बुक हिंदी में है, इंग्लिश में नहीं है। आ, जो, आ, स्पीडी वाली बुक है CURRENT AFFAIRS की, और इसके अंदर भी कुछ टॉपिक्स आपके करंट में भी आते हैं स्टैटिक के, तो यहाँ से भी कुछ टॉपिक आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट के लिए भी बुक आपका, आ, सही है, ठीक है। कुछ कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो दोनों ही लैंग्वेज, हिंदी मीडियम स्टूडेंट के लिए भी, आ, तो सही है ही, लेकिन इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट भी उन टॉपिक को समझ सकता है, ठीक है। तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है कुछ कुछ टॉपिक में। कुछ टॉपिक्स में प्रॉब्लम होगी तो वो टॉपिक मैं करा दूंगा इंग्लिश में अगर वो होता है तो, ठीक है। लेकिन, आ, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि दोनों बुक में, आ, कुछ STATIC GK के आपके लगा लो कि 10 टू 15, आ, टॉपिक्स आपके कवर हो जाएंगे दोनों बुक से, ठीक है, ल्यूसेंट प्लस स्पीडी से। इसके अलावा अगर प्रीवियस की बात करें, प्रीवियस जीके के क्वेश्चंस की बात करें तो उसके लिए 2 बुक हैं, कोई भी आप कर सकते हो, और ये दोनों बुक आपका, आ, दो, दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएंगे दोनों बुक। एक है घटना चक्र करके, ठीक है, ये घटना चक्र बुक है। अगर, आ, लेकिन इससे पहले ये है कि ये टॉपिक वाइज आपका कवर होना चाहिए, यानी इससे पहले आप अच्छे से ल्यूसेंट वाली बुक को कर लेना एक बार, ठीक है, या इसके अलावा कोई और बुक है जिसमें टॉपिक वाइज है तो वो आप कर लेना। उसके बाद जो एक प्रैक्टिस के तौर पर, यानी लास्ट टाइम पे आप कह सकते हो एक प्रैक्टिस के लिए टॉपिक वाइज अगर पूरा कवर हो जाता है तो उसके बाद प्रैक्टिस के लिए ये दो बुकें आप कर सकते हो, दोनों में से कोई भी एक बुक कर लेना। ये एक घटना चक्र वाली बुक है और दूसरी जो ऑब्जेक्टिव बुक है आपकी वो है किरण वाले ऑब्जेक्टिव, ठीक है। दोनों ही बुक आपका एक ही जैसी है, ये नहीं कि दोनों अलग अलग है, बिल्कुल कोई डिफरेंस नहीं है दोनों में। घटना चक्र वाली कर लेना, नहीं तो जिसके बाद किरण है वो किरण कर सकता है। किरण यहाँ पे थोड़ा सही इसलिए है क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव बुक है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस इसके अंदर मिलेंगे और घटना चक्र में वन लाइनर टाइप के मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए बस दोनों में इतना ही चेंज है, बाकी कुछ यहाँ पे चेंज नहीं है। और ऑब्जेक्टिव वाली बुक, ये वाली बुक ज़रा बेस्ट है, ये वाली एक प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, किरण वाली बुक। तो ये भी आपका दोनों ही लैंग्वेज में, क्या इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी। एक और इंपॉर्टेंट चीज़, जिसके पास भी ये वाली बुक हिंदी लैंग्वेज में आ, वो पीडीएफ टॉपिक वाइज पीडीएफ बना के दे देना, ठीक है, टेलीग्राम पे, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे आ, इसकी डिमांड कर रही थी किरण की हिंदी ऑब्जेक्टिव वाली बुक, ठीक है। इंग्लिश में तो अवेलेबल है, इंग्लिश में पीडीएफ मिल जाएगी और प्ले स्टोर में भी है, लेकिन हिंदी में ये बुक नहीं मिली है। तो जिसके पास भी है तो वो जो है पीडीएफ बना के आ, एक साथ मत देना, धीरे धीरे जैसे हिस्ट्री के थोड़ा कुछ टॉपिक की पीडीएफ बना के तो टेलीग्राम पर सेंड कर देना मुझे, ठीक है, और नहीं तो व्हाट्सएप पे, तो टेलीग्राम पे एक मैसेज कर देना, कांटेक्ट कर देना जिसके पास भी किरण की हिंदी वाली ऑब्जेक्टिव वाली बुक है, ठीक है। तो ये यहाँ पे बुकें हैं जो मैंने बता दिया है कि कौन कौन सी बुक इंपॉर्टेंट है, कौन कौन सी नहीं है। और ये तो हर, ठीक है, आपको पता ही है, इससे पहले भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ Gk Section के बारे में जब मैंने बनाया था 2019 की, किस बुक से आपको करना है, कितना करना है, क्या करना है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें ये था कि STATIC GK वाला टॉपिक, ठीक है, तो STATIC GK का कुछ टॉपिक्स आपको इन दो बुकों में मिल जाएंगी, ठीक है, और कुछ टॉपिक्स जो है मैं कवर करा दूंगा, ठीक है, और कोशिश करूंगा कि दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएँ। आ, अगर इंग्लिश मीडियम वालों को थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम होती है तो इंग्लिश में अगर टॉपिक मिलते हैं स्टैटिक के तो इंग्लिश में करा दूंगा, और नहीं तो हिंदी में मैं करा ही दूंगा, ठीक है। तो STATIC GK का मैंने बता दिया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, 15 क्वेश्चंस एवरेज ले आते हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक को पहले कवर कर लेना। और 40 टॉपिक्स को इंग्लिश मीडियम वाले अगर नहीं मिलता है तो धीरे आप सर्च करोगे यूट्यूब पे, टॉपिक वाइज सर्च करना यूट्यूब पे, तो कहीं ना कहीं टॉपिक वाइज सभी टॉपिक आपको मिल जाएंगे, 40 के 40 टॉपिक्स, ठीक है। किसी ना किसी ने कराए रहते हैं, हर एक टॉपिक किसी ना किसी ने कराया है, ठीक है। तो सभी टॉपिक को सर्च करके भी आप अपने नोट्स बना सकते हो अगर हिंदी में समझ में नहीं आता है तो, ठीक है। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा STATIC GK के ऊपर इतना थोड़ा ज़्यादा इसलिए बोला क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एवरेज 50 क्वेश्चन इस टॉपिक से आते हैं। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा जल्दी से यहाँ पे CURRENT AFFAIRS की बात करें कि CURRENT AFFAIRS किस मंथ से आपको करना चाहिए, ठीक है।
करंट की मैं बात करूँ तो CURRENT AFFAIRS एग्ज़ाम आपका, ठीक है, CURRENT AFFAIRS 2020 का जनवरी से लेते हुए चलना कि जनवरी से थोड़ा सा आ, स्टार्ट कर लेना CURRENT AFFAIRS करना, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी नाइनटीन की बात करूँ तो ट्वेंटी नाइनटीन में जो CURRENT AFFAIRS आया था जब आपका एग्ज़ाम होने वाला था उससे पहले, ठीक है, तो तब का वो पेपर बना हुआ था। अब डिपेंड करता है कि अगर मई में एग्ज़ाम होता है, पेपर बन गया तो इसका मतलब कि जनवरी से आपको करना पड़ेगा। अगर पेपर नहीं बने तो आपको मई से CURRENT AFFAIRS करना पड़ेगा, यानी एग्ज़ाम से पहले का वन ईयर तक का CURRENT AFFAIRS आपका आता है। तो कहीं ना कहीं अगर सेफ रहेगा, सेफ स्कोर, अच्छा स्कोर करना है तो जनवरी से कंटिन्यू करना, ठीक है, क्योंकि टाइम है अभी, और जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी से CURRENT AFFAIRS स्टार्ट करने ना, वन ईयर का तो करना ही करना है, लेकिन थोड़ा सा ये है कि पेपर अगर पहले ही बना हुआ है तो कहीं ना कहीं जनवरी से भी आ सकता है, ठीक है। तो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी से स्टार्ट कर देना CURRENT AFFAIRS करना, और मई तक का, मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक का, ठीक है। और अब एग्ज़ाम डिपेंड करता है, जितना लेट एग्ज़ाम होगा उतना ज़्यादा आपको ट्वेंटी ट्वेंटी वन का CURRENT AFFAIRS करते हुए चलना। लेकिन कहाँ से करना था ये इंपॉर्टेंट है। तो अभी टाइम है हमारे पास, तो ट्वेंटी ट्वेंटी जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी से स्टार्ट कर देना CURRENT AFFAIRS करना, और वन ईयर से भी पहले का वो पूछ सकता है और पूछा जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन वन ईयर और सिक्स मंथ का ज़्यादातर बताते हैं, लेकिन टाइम है अभी, तो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर मई तक का एक बार देख लेना जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नहीं तो मई से लेकर आगे जो है मई ट्वेंटी ट्वेंटी से अच्छे से कर लेना CURRENT AFFAIRS, ठीक है। तो ये यहाँ पे CURRENT AFFAIRS का था कि कहाँ से आपको करना था। इसके अलावा तीसरी बात करें, हिस्ट्री, साइंस, ज्योग्राफी, कॉन्स्टिट्यूशन, ये सभी टॉपिक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस बार ट्वेंटी नाइनटीन का जो जीके था उसमें हिस्ट्री की बात करें, हिस्ट्री की बात करते हो या फिर जियो की बात करते हो, कॉन्स्टिट्यूशन की, तो आप ये बात करो कि कॉन्स्टिट्यूशन की अगर बात करें तो फोर या फाइव क्वेश्चन भी आए हुए हैं कॉन्स्टिट्यूशन से। हिस्ट्री, ज्योग्राफी और मिससेलनेस वाला टॉपिक, साइंस वाला टॉपिक हो गया, ठीक है, साइंस वाला टॉपिक हो गया और हिस्ट्री वाला टॉपिक हो गया, ठीक है, ज्योग्राफी वाला टॉपिक हो गया, तीनों से ही लगभग बराबर क्वेश्चन आए हुए हैं। तो तीनों को ही बराबर आ, आ, अच्छे से करना है, यानी आ, जितना आप ज्योग्राफी करोगे, जितना हिस्ट्री करोगे, उतना ही साइंस भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ल्यूसेंट वाली बुक को एक बार अच्छे से कर लेना, इसके अलावा कोई भी बुक है वो भी आप कर सकते हो, और ठीक है, बाकी क्वेश्चंस आए हुए हैं इस बार भी, ठीक है। हिस्ट्री के भी एट नाइन क्वेश्चन आए हुए हैं, जियो के भी एट करीब क्वेश्चन आए हुए हैं, साइंस के भी टेन क्वेश्चन आए हुए हैं। तो कहीं ना कहीं तीनों ही सेक्शन इंपॉर्टेंट है और तीनों से ही क्वेश्चन पूछे हुए हैं। कॉन्स्टिट्यूशन भी करते हुए चलना, क्योंकि किसी किसी शिफ्ट में चार या पाँच क्वेश्चन भी कॉन्स्टिट्यूशन से पूछे हुए हैं। और इसके अलावा ट्वेंटी नाइनटीन के Gk Section को एक बार देख लेना, और वीडियोस मैं बना रहा हूँ, सभी शिफ्ट के Gk Section को मैं करा रहा हूँ, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आए हुए हैं वो भी मैं बता रहा हूँ। और इसके अलावा रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग के ऊपर भी मैं बता दूंगा कि क्या आपको करना है, कैसे आपको करना है, किस बुक से करना है, तो वो चीज़ भी बता दूंगा। बाकी प्रैक्टिस के ऊपर है रीजनिंग, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे इतना अच्छा वो होगा। बाकी रीजनिंग के मैं वीडियो सभी बना चुका हूँ, यानी सभी शिफ्ट को सॉल्व के जो पेपर हैं रीजनिंग वाले ट्वेंटी नाइनटीन के वो सॉल्व करा चुका हूँ, और सभी वीडियोज़ प्ले लिस्ट में मिलेंगी, तो वहाँ से आप देख सकते हो।
बाकी Gk Section के बारे में थोड़ा सा टाइम लिया मैंने आज और डिटेल में थोड़ा सा मैंने बताया क्योंकि इंपॉर्टेंस था ये चीज़ कि STATIC GK कैसे आप कर सकते हो। इंग्लिश मीडियम वाले हैं, अगर हिंदी में उन्हें स्टैटिक मिल रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, तो वो सर्च करके हर एक टॉपिक को सर्च करो, हर एक टॉपिक वहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद नोट्स बनाओ क्योंकि टाइम है अभी हमारे पास तो हम कर सकते हैं इतना, ठीक है। और बाकी बात करते हैं हिंदी आ, हिंदी मीडियम वालों के लिए, तो स्टैटिक के जैसे कुछ टॉपिक ल्यूसेंट में मिल जाएंगे, कुछ टॉपिक आपके स्पीडी वाले में मिल जाएंगे और कुछ टॉपिक आपको सर्च करने पड़ेंगे। बाकी कुछ टॉपिक मैं भी करा दूंगा, ठीक है। स्टैटिक के CURRENT AFFAIRS के भी स्पीडी वाली बुक जो है आ, अच्छा है, ऑब्जेक्टिव वाले भी वहाँ पे क्वेश्चंस हैं। बाकी CURRENT AFFAIRS तो वहीं से आपका कवर हो जाएगा, हिस्ट्री, साइंस, ज्योग्राफी ल्यूसेंट से कवर हो जाएगा। और प्रैक्टिस के लिए दो बुकें मैंने बता दी, एक तो घटना चक्र वाली हो गई और दूसरा आपका कौन सा, किरण की ऑब्जेक्टिव वाली। और इसके अलावा भी कोई डाउट रहता है तो वहाँ पे आप पूछ सकते हो टेलीग्राम पे भी, टेलीग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आप में से कोई भी नया हो तो टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करना। और बाकी कोई भी क्वेश्चन होता है कमेंट सेक्शन में भी आप पूछ सकते हो Gk सेक्शंस को लेकर, ठीक है। बाकी मैंने जीके का बता दिया कि क्या-क्या आपको करना है, यानी हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है, हर एक से क्वेश्चन पूछे हुए। 2019 वाला जो Gk Section वाला है, जितने भी सभी शिफ्ट के पेपर को एक बार देख लेना, और वो चीज़ मैं करा भी रहा हूँ, दो चार शिफ्ट में करा चुका हूँ, तो वो भी आप देख लो कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे हुए और टीसीएस ने किस टॉपिक पर ज़्यादा फोकस किया है या किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हैं, ठीक है। लेकिन मैंने बता दिया स्टैटिक के ऊपर बहुत क्वेश्चन पूछे हुए हैं, फिफ्टी एवरेज, फिफ्टीन क्वेश्चन एवरेज, ठीक है। और इसके बाद भी जीके से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है तो उस चीज़ को आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और बाकी एक और चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है, जो आपको स्टार्ट करना है, कमेंट सेक्शन में क्वेश्चंस कोई है रहता है तो वो आप पूछो, साथ में क्वेश्चंस अपना जो भी आपको आता है तो वो क्वेश्चन भी आप कमेंट सेक्शन में वहाँ पे टाइप कर सकते हो, ठीक है। इससे ये होगा कि कोई भी दूसरा अगर कमेंट देखता है तो उसका भी एक क्वेश्चन वहाँ से क्लियर हो जाएगा, और कोई भी डाउट होता है, क्वेश्चन होता है, वो भी आप पूछ सकते हो, ताकि मेरे अगर मैं रिप्लाई नहीं करता हूँ या मैं आंसर नहीं दे पाता हूँ तो कोई और क्वेश्चन, कोई और जो है हाँ, जिसको टाइम मिलता है वो वहाँ पे आंसर दे देगा उस क्वेश्चन का, ठीक है। तो इससे ये होता है कि दूसरे पर्सन की भी आप हेल्प कर सकते हो ऐसे करके, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट। और इसके अलावा कोशिश करी मैंने डिटेल में थोड़ा बताने की, और इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन रहता है, डाउट रहता है तो वो चीज़ आप पूछो, और कमेंट सेक्शन में अगर वहाँ पे सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे नहीं मिलता है तो फिर इंस्टाग्राम पे, जहाँ पे भी है Target ssc 2020 आप सर्च करोगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी पढ़ते रहो तो STRATEGY की तो बाकी क्या वीडियो देखनी है, स्ट्रैटेजी से अच्छा है कि जितने टॉपिक्स हैं वो कवर करो पहले, और जो रह गया है उस चीज़ को देखो। बाकी इसके अलावा इंग्लिश की काफ़ी वीडियोज़ मिल जाएंगी चैनल पे, रीजनिंग की काफ़ी वीडियोज़ मिल जाएंगी, और Gk Section की स्टैटिक के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। अभी स्टैटिक्स के धीरे-धीरे कुछ तो टॉपिक्स मैं कराता हुआ चलूँगा जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, ऑल द बेस्ट, शुक्रिया।